नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे मल्टीपर्पज चैनल PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। और बहुत सारे लोगों के SSC MTS के एग्ज़ाम चल रहे हैं और यहाँ पे दो तारीख हो चुकी है, दो तारीख का एग्ज़ाम हो चुका है, तीन तारीख का एग्ज़ाम हो चुका है। तो डेफिनेटली जो हम लोग प्रीवियस ईयर सीरीज चला रहे हैं, यहाँ से बहुत हद तक हमको हेल्प मिल रही है। हालांकि कुछ क्वेश्चन ऐसे भी देखने को मिल रहे हैं जो बिल्कुल अलग ही टॉपिक से दे दिए हैं उन्होंने, तो उन टॉपिक को लेकर भी एक बहुत ही जल्द आपके सामने हम लोग आएंगे, जहाँ पर जो टॉपिक से क्वेश्चन बन रहे हैं उन टॉपिक को लेकर के हम पूरा एनालिसिस करेंगे और आपके सामने वो क्वेश्चन प्रोवाइड कराएंगे और उन क्वेश्चन से आगे किस प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारी चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए आप ज़्यादा वेट करने की जरूरत नहीं है, जल्द ही उसके बारे में आपको कल या परसों तक उसके बारे में डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगी। तो जो आगे आने वाली शिफ्ट हैं, क्योंकि एग्जाम तो एक महीने चलने वाले हैं, उन आगे आने वाली शिफ्टों में बच्चों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे वो वाली वीडियोज़। ठीक है, फिलहाल हम लोग प्रीवियस ईयर सीरीज में आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं 10 अक्टूबर 2017 Shift 3 के जीके के क्वेश्चन। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है हमारा। आपके सामने लिखा हुआ है, देश की सरकार द्वारा डेफ, डैश को विनिमय के माध्यम के रूप में धन स्वीकार किया जाता है। यानी कि जो गवर्नमेंट है, government of the country makes money acceptable as medium of exchange. यानी कि विनिमय क्या होता है, यानी कि आप किसी भी मुद्रा का क्या कर रहे हैं, आदान प्रदान कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट की आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, गवर्नमेंट का इंस्ट्रक्शंस लेने पड़ेंगे, या गवर्नमेंट की ऑनरशिप लेनी पड़ेगी, या गवर्नमेंट का ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा। तो आपको मैं बता दूँ कि कोई भी जो मुद्रा है वो विनिमय के रूप में तब स्वीकार की जाएगी जब गवर्नमेंट उसको अथॉरिटी प्रोवाइड कराए, उसको ऑथराइज्ड एक मुद्रा के रूप में वैध करे, तभी क्या करेंगे आप उस करेंसी का प्रयोग लेन देन के लिए कर सकते हैं। और ये आपका था आरबीआई का जो अधिनियम था वो कौन सा था, 1934 के अधिनियम में ये बात लिखी गई है। तो ये भी आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। और बाद में एक भारतीय सिक्का अधिनियम आया था जो कि 2011 में, उसके अनुसार जो वैध मुद्रा होगी वो गवर्नमेंट को ऑथराइज्ड करनी पड़ेगी, तभी वो वैध मुद्रा, वैध मुद्रा मानी जाएगी। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि ऑथराइजेशन गवर्नमेंट का मस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तभी वो जो विनिमय के माध्यम में जो आपकी मुद्रा है वो स्वीकृत की जाएगी। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, भारत में साक्षरता दर यानी जो लिटरेसी रेट है किस आयु के बाद मापा जाता है। क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि बच्चा किस उम्र का हो जाए और उस उम्र के बाद अगर उसको पढ़ना लिखना नहीं आता है किसी एक भाषा में तो उसको साक्षर नहीं माना जाता है। तो किस उम्र के बाद की बात की जा रही है? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था वहाँ पर किस बात की बात की गई थी कि प्रत्येक जो बच्चा है छः वर्ष से चौदह साल का उसको निःशुल्क एवं प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की जाए मुफ्त में। ठीक है, तो यहाँ पर आप छः साल से चौदह साल की बात हो रही है, तो यानी कि बच्चा कम से कम छः में तो जब वो छः वर्ष का होगा तो पढ़ना स्टार्ट ही करेगा, तो यानी कि तब उसकी लिटरेसी रेट तो बिल्कुल ना के बराबर होगी। तो छः के बाद जो अगला वर्ष लगेगा सातवां वर्ष, तो एक साल जब बच्चा पढ़ चुका होगा उसके बाद अगर ऐसी कंडीशन बनती है यानी तब भी वो पढ़ना लिखना बिल्कुल भी नहीं जानता है तो उसको साक्षर नहीं माना जाएगा। तो साक्षरता दर किस आयु के बाद मापी जाती है? ये सात वर्ष के बाद मापी जाती है। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। अब थोड़ा सा और भी बता दें, जो हमारी पिछली जनगणना हुई थी 2011 में, तो इसमें हम बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जो हमारा राज्य था वो था आपका केरला। कौन सा था? केरल राज्य था। और इसकी जो साक्षरता दर है वो चौरानवे परसेंट थी। और अगर वहीं सबसे कम साक्षरता की बात करेंगे तो हमारा राज्य था कौन सा? बिहार, जिसकी केवल 61.8 परसेंट ही उसकी क्या थी? साक्षरता दर थी। ठीक, उसी प्रकार से अगर हम जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें अगर सबसे ज़्यादा साक्षरता दर की बात करेंगे, जो अगर हम यूटीज की बात करें तो सबसे ज़्यादा है आपकी लक्षद्वीप की। किसकी है? ये भी आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। और लक्षद्वीप की जो साक्षरता दर है 91.85% है। और यूटी यानी यूनियन टेरिटरी में ही हम लोग सबसे कम की बात करेंगे तो वो है आपका दादरा नगर हवेली। कौन सा है? दादरा नागर हवेली। थोड़ा यहाँ पे लिखने में दिक्कत है, आप समझ सकते हैं। दादरा नगर हवेली 76.2% थी। तो आपने यहाँ पे क्या क्वेश्चन देखे कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य कौन है? केरल है, चौरानवे परसेंट लिटरेसी रेट है। उसके बाद अगर बिहार सबसे कम है 61.80 है। फिर अगर यूटी की बात करेंगे तो लक्षद्वीप आपका सबसे पढ़ा लिखा है 91.85, और अगर सबसे कम की बात करेंगे तो दादरा नगर हवेली। तो यहाँ पे जो लिटरेसी रेट है वो सात वर्ष की आयु के बाद मापा जाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संघ और उसके क्षेत्रों से संबंधित है? यानी कि the union and its territories जो जिसमें बताया गया है, जिसके संविधान के जिस भाग में वर्णित किया गया है वो आपका कौन सा है? तो वो आपका है भाग वन। ठीक है, भाग वन में ये वर्णित किया गया है किसके बारे में? कि भारत के राज्य होंगे और उसके कुछ संघ शासित क्षेत्र भी होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम चारों भागों की बात करेंगे तो जो पहला भाग है इसमें तो संघ और उसके क्षेत्र हो गए। और अगर भाग दो की बात करेंगे यहाँ पर नागरिकता का प्रावधान है। अभी जो नागरिकता से संबंधित बिल आया हुआ था, ठीक है, तो नागरिकता संबंधी जो प्रावधान है वो हमारे संविधान के भाग दो में है। और भाग तीन में हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, यानी कि मौलिक अधिकार। फंडामेंटल राइट्स किसमें? संविधान के भाग तीन में है। और अगर हम भाग चार की बात करेंगे तो जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, ठीक है, वो आपके किसमें दिया गया? संविधान के भाग चार में दिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना कि संविधान के किस भाग में क्या है। ठीक है, चलिए फिलहाल ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, सरकार के किस रूप में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति जनता के द्वारा द्वारा चुने गए प्रतिनिधि के साथ होती है? तो यहाँ पे जो मेन हेड होती है वो कौन होती है? जनता होती है। तो ये एक ही प्रकार की फॉर्मेशन होती है, कौन सा? डेमोक्रेसी। तो लोकतांत्रिक गणराज्य में ऐसा होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, चार वेदों में सबसे वेद सबसे पुराना वेद कौन सा है? सभी लोग जानते हैं जो ऋग्वेद है वो सबसे पुराना वेद है। ठीक है, और इस, और चार वेद आपके सामने हैं, सामवेद है, यजुर्वेद है और अथर्ववेद है। सामवेद में क्या है? सामवेद में संगीत के बारे में उल्लेख है। किसके बारे में उल्लेख है? संगीत के बारे में उल्लेख है। और जो ऋग्वेद है इसमें भगवान के जो भजन है उनसे संबंधित जो मंत्र हैं, स्तुतियाँ हैं, वो आपके ऋग्वेद में वर्णित हैं। और यजुर्वेद की बात करेंगे तो इसमें आ, किसकी बात की जा रही है? यज्ञ के प्रावधान वगैरह हैं, उसमें यजुर्वेद की बात की जा रही है। और अथर्व अथर्ववेद में जादू टोना संबंधी मंत्रों का वर्णन किया गया है। ठीक है, तो ये सब आपके सामने लिखा हुआ है। और जो हम अगर बात करेंगे जो ऋग्वेद है, जो वहाँ पर कितने छंद हैं ऋग्वेद में? दस हज़ार छः सौ छंदों का वर्णन है किसमें? ऋग्वेद में। तो ऑप्शन नंबर फिलहाल हमारा वन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गजनी के सुल्तान महमूद द्वारा उपमहाद्वीप का वर्णन करने का काम किस विद्वान को सौंपा गया था? यानी कि जो गजनी का सुल्तान आया था महमूद, उसका वर्णन कौन सा ऐसा राइटर था जिसने उसका वर्णन किया था? तो वो थे आपके अलबरूनी। कौन से थे? अलबरूनी थे। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है हमारा कौन सा? सेवन। अपनी धुरी पर गति जो पृथ्वी करती है, यानी कि earth rotates on its axis is called, यानी कि अर्थ पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना क्या कहलाता है? रोटेशन कहलाता है। जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ये अगर अपनी एक्सिस पर ही घूम रही है एक पर्टिकुलर, तो इसको बोलते हैं रोटेशन। क्या बोलते हैं? रोटेशन बोलते हैं। रोटेशन को ही कहा जाता है घूर्णन। तो इसी घूर्णन के कारण क्या होते हैं? डे और नाइट होते हैं, दिन और रात होते हैं। और क्या करती है पृथ्वी है वो सन के चारों परितः भी घूमती है, चारों ओर घूमती है, इसको बोलते हैं परिक्रमण। क्या बोलते हैं? परिक्रमण या परिक्रमा बोलते हैं, और इंग्लिश में इसको कहा जाता है रिवॉल्यूशन। और रिवॉल्यूशन के कारण ही क्या होते हैं? मौसम में परिवर्तन होते हैं। तो अपनी दूरी पर घूमना रोटेशन कहलाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, भारत का जो अनुमानित क्षेत्रफल है वो कितना है? तो जैसा कि मैं आपको बताऊँ, जो पूरा अपना इंडिया है, इंडिया का जो पूरा क्षेत्रफल है वो है तीन दो सतासी चार सौ उनहत्तर, ऐसे मैंने याद कराया हुआ था। तीन लाख तीन करोड़ अट्ठाईस लाख सात हज़ार चार सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर ये आपका इंडिया का क्षेत्रफल है। तो ये लगभग कितना बन रहा होगा? थ्री पॉइंट टू एट के समथिंग बन रहा है। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा? सेकंड करेक्ट हो जाएगा। अगर हम बात करेंगे जैसे ये पृथ्वी है और पृथ्वी के बिल्कुल बीच में क्या है? इक्वेटर जीरो डिग्री लैटिट्यूड, ठीक है, इसको भूमध्य रेखा कहते हैं। साढ़े तेईस डिग्री पर आपकी कौन सी कर्क रेखा है जो भारत के लगभग मध्य से होकर के गुजरती है कर्क रेखा। और अगर साढ़े तेईस डिग्री साउथ की बात करेंगे जिसको बोलते हैं मकर रेखा, तो भारत हमारा कहाँ पर पड़ता है? उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है, ठीक है, क्योंकि ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध है भूमध्य रेखा के, नीचे वाला क्या है? दक्षिणी गोलार्ध है, ठीक है। और भारत का पूरा अगर हम बात करें कितना कितना एरिया टच करता है, तो ये ऊपर में आठ डिग्री चार मिनट से लेकर के सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। और अगर हम पूर्वी देशांतर की बात करेंगे तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट ये पूर्वी देशांतर के बीच क्या है, स्थित है। भारत किस महाद्वीप में आता है? एशिया महाद्वीप में आता है, ठीक है। तो अगर हम और भी बात करें, भारत में जो वन है, वन का क्षेत्रफल भारत में है तेईस परसेंट, यानी कि अगर हम वन के अनुसार देखें तो नौवां नंबर पर, जो नाइन्थ नंबर पर आता है इंडिया आपका पूरे वर्ल्ड में। और भारत की जो सीमाएँ हैं वो सात देशों को टच करती हैं। कितने देशों को टच करती हैं? सात देशों को। तो ये आपको क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान रखने, कौन कौन से हैं। पहला देश है आपका बांग्लादेश, सुनते रहिएगा, बांग्लादेश है। दूसरा आपका आता है भूटान, ठीक है। तीसरा आपका आता है चाइना, चौथा आपका आता है म्यांमार, ठीक है। पांचवा आपका आता है नेपाल, छठवां आपका आता है पाकिस्तान और सातवां आपका आता है अफगानिस्तान। तो ये ऐसे सात देश हैं जिनकी जो सीमाएं हैं भारत की सीमा रेखा से क्या करती हैं, टच करती हैं। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कौन सा है हमारा, नाइन नंबर क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। कौन सा अजैविक घटक नहीं है, यानी कि अबायोटिक कंपोनेंट्स नहीं है। तो प्लांट्स आपको बताओ ये क्या है, अबायोटिक कंपोनेंट्स हैं कि नहीं है? ये बायोटिक कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, क्योंकि ये जीवित हैं। तो प्लांट्स तो हैं बायोटिक कंपोनेंट्स, एनिमल भी बायोटिक कंपोनेंट्स हैं। लेकिन जो आपका अगर हम बात करेंगे किसकी, वाटर की, एक मिनट वापस जाते हैं, कौन सा अजैविक घटक नहीं है, ध्यान से रखना। तो बायोटिक कंपोनेंट्स वो होते हैं जो जीवित प्राणी होते हैं और अबायोटिक कंपोनेंट्स वो होते हैं जो जीवित प्राणी नहीं होते। तो इसमें पूछा अबायोटिक कंपोनेंट नहीं है, अजैविक घटक नहीं है। अजैविक घटक नहीं है मतलब कैसे घटक होने चाहिए, जैविक घटक होने चाहिए। जैविक घटक यानी कि ओवरऑल क्वेश्चन को घुमाकर बायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो प्लांट्स भी बायोटिक हैं, एनिमल्स भी बायोटिक हैं, वाटर आपका बायोटिक नहीं है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। The incisor tooth is meant for, यानी जो कृंतक दांत होते हैं इनका मुख्य काम क्या होता है। तो आपको बता दें जो ह्यूमन टीथ होते हैं ये चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार। पहला होता है आपका इंसीजर, ठीक है, दूसरा आपका होता है कैनाइन, ठीक है, तीसरा आपका होता है प्रीमोलर और चौथा आपका होता है मोलर। तो ये ह्यूमंस के चार प्रकार के दांत होते हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक, ये चार प्रकार के होते हैं। तो इंसीजर की बात हो रही है यहाँ पे, कृंतक दांतों की बात हो रही है। तो जो कृंतक दांत होते हैं इनका मुख्य काम होता है काटना और कतरना, यानी बाइटिंग एंड कटिंग। तो इस आधार पर कह सकते हैं ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, उच्च ऊंचाई पर यानी कि जब व्यक्ति हाई एल्टीट्यूड पर जाता है तो मानव शरीर की जो आरबीसी हैं यानी कि लाल रक्त कोशिकाएं हैं, इनका आकार में क्या परिवर्तन होगा? तो डेफिनेटली इनकी जो संख्या है वो क्या होती है, बढ़ जाती है, क्योंकि जितने आप ऊंचाई पर जाएंगे वहाँ पर आपका जो ऑक्सीजन लेवल होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऑक्सीजन लेवल जब कम हो जाएगा तो आरबीसी को क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ेगी ऑक्सीजन को कलेक्ट करने में, तो आरबीसी की संख्या डेफिनेटली वहाँ पर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने है, यदि सीधी रेखा के साथ चलते हुए उसकी गति बदलती रहती है तो एक वस्तु किस प्रकार की गति कर रही है। जैसे कहने का मतलब ये हमारा ग्राफ है स्पीड टाइम वाला, ठीक है। अगर यहाँ पर एक सीधी रेखा में जा रहे हैं कोई व्यक्ति, तो ये अगर समय समान समय के साथ समान दूरी तय कर रहा है तो इसको बोलते हैं एक समान गति। क्या बोलते हैं इसको, एक समान गति, या इसी को कहा जाता है यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में ये कहा गया कि कोई व्यक्ति सीधी रेखा में जा रहा है लेकिन उसकी गति क्या हो रही है, लगातार परिवर्तित, जैसे अचानक बढ़ गई फिर कम हो गई फिर बढ़ गई फिर कम हो गई। तो इसमें क्या हो रहा है कि जो गति है वो यूनिफॉर्म नहीं है, यानी कैसी है वो, नॉन यूनिफॉर्म है। नॉन नॉन यूनिफॉर्म का मतलब होता है असमान गति, क्योंकि गति बदल रही है। तो इस आधार पर ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है, जब एक विद्युत प्रवाह एक तार से गुजरता है, यानी कि जो आपका मान लो ये वायर है, यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी को करंट को फ्लो कराया जाता है, तो यह किस प्रकार से व्यवहार करेगा। क्या कहा क्वेश्चन, जब विद्युत धारा को किसी तार से होकर गुजारा जाता है तो ये किस प्रकार से काम करेगा। तो डेफिनेटली जब करंट किसी वायर से फ्लो होता है तो वहाँ पर क्या होती है, एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है, ठीक है। क्या जनरेट हो जाती है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर विद्युत प्रवाह जब तार से गुजरता है तो एक प्रकार के मैग्नेट की तरह काम करता है, इसको इलेक्ट्रोमैग्नेट भी कहा जाता है। किस क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपके सामने, कंप्यूटर सिस्टम में टाइप्ड यानी जो डाटा टाइप्ड है, सबमिटेड या ट्रांसमिटेड डेटा किसे कहते हैं। तो यानी कि कोई भी चीज़ आपने की है, कंप्यूटर में। तो आप क्या करेंगे, जब किसी चीज़ को टाइप कर रहे हैं, जैसे कीबोर्ड से आप टाइप कर रहे हैं तो एक तरीके से डाटा को आप क्या करा रहे हैं, इनपुट करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं, या आप सबमिट कर रहे हैं तो सबमिट करने के भी कंप्यूटर के अंदर ही आपका इनपुट हो रहा है कि नहीं हो रहा, या ट्रांसमिटेड कर रहे हैं तब भी कंप्यूटर के अंदर इनपुट करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। तो ओवरऑल चाहे आपका टाइप डाटा हो, चाहे सबमिटेड डाटा हो, चाहे ट्रांसमिटेड डाटा हो, इसको कंप्यूटर में इनपुट के अंतर्गत रखा जाता है। ऑप्शन हमारा सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने है, Which of the following is an example of a mixture. तो आपको पता होना चाहिए कि दो टर्म आते हैं एक ही सेंस में, एक होता है मिक्सचर और दूसरा होता है आपका कंपाउंड। ठीक है, दोनों की जो परिभाषा है वो लगभग सेम है लेकिन थोड़ा सा अंतर है। मिक्सचर क्या होता है, दो या दो से अधिक पदार्थों का ऐसा आ, मिलन या ऐसा मिश्रण बोल सकते हैं, ऐसा मिक्सचर कह सकते हैं जिनका फिक्स रेशियो नहीं होता है, यानी कि जो फिक्स रेशियो होगा वो आपका मिक्सचर में नहीं होता है। ठीक है, तो और वहीं अगर कंपाउंड में क्या होगा, इनमें भी क्या होता है, दो या दो से अधिक कंपोनेंट्स होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, एक फिक्स रेशियो में होते हैं। जैसे कहने का मतलब है, अगर हम बात करेंगे जैसे जल है, एच टू ओ है, अब यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है, दो अनुपात एक है, तो एक फिक्स रेशियो में है। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात जब एच टू ओ बनाता है तो ये एक प्रकार का जल एक क्या है, कंपाउंड है। ठीक है, और वहीं अगर हम बात करेंगे किसकी, वायु की। अब वायु में क्या है, वैसे तो परसेंटेज सही है लेकिन ये कहीं ना कहीं पे ज़्यादा कम भी हो सकता है, तो सी ओ टू हो गया या और भी हार्मफुल गैसेज मिल गई। तो एयर क्या, air is a mixture of many gases, not a compound of many gases. ठीक है, तो जब कोई दो या दो से अधिक पदार्थ एक निश्चित रेशियो में होते हैं तो उसको कंपाउंड कहते हैं, और निश्चित रेशियो में जब नहीं होते हैं उसको मिश्रण कहते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में ये पूछा गया कौन मिश्रण का एक उदाहरण है, तो ग्लूकोज, इसका भी एक सूत्र होता है C six H double O six. ठीक है, तो यानी कि C C six H five O double six. तो यहाँ पर ग्लूकोज का एक क्या, ग्लूकोज का एक कंपाउंड है। ठीक है, सी ओ टू भी एक कंपाउंड है, एन ओ टू भी कंपाउंड है, लेकिन अगर हम बात करेंगे ब्राश, यहाँ पे परसेंटेज में होता है, परसेंटेज में होता है लेकिन फिक्स कंपाउंड नहीं है, वो घट बढ़ भी सकता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे एक मिश्रण है, ना कि ये कंपाउंड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है आपके सामने। A double bond between two carbon atoms is formed by, यानी कि दो कार्बन परमाणु के बीच एक जो द्विबंध बनता है, ठीक है, वो किसके कारण बनता है। तो इसमें जैसे आपके दो किस कौन से परमाणु, सी कार्बन परमाणु हैं, तो यहाँ से एक इसका ले लिया हमने इलेक्ट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन इसका ले लिया, और दोनों के बीच आपका जो बॉन्ड बन रहा है ये किसके कारण बन रहा है, दो साझा इलेक्ट्रॉन के कारण बन रहा है, टू शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर्स, आपस में इन्होंने इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लिया और बॉन्डेशन बना लिया, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने है, सभी हरे पौधे कुछ नीले और हरे शैवाल जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का उत्पादन कर सकते हैं उन्हें क्या कहा जाता है। तो जब वो अपना खाना फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा स्वयं बना रहे हैं तो यानी कि वो किसी अन्न पर तो निर्भर है नहीं, और जो प्लांट्स अन्न पर निर्भर नहीं होते उनको प्रोड्यूसर कहा जाता है, उत्पादक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह है, राष्ट्रीय पेंशन योजना में शामिल होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी थी, अठारह वर्ष थी, ये आपका factual question. Next, Samuel Colt ने किसका आविष्कार किया था? सैमुअल कोल्ट ने आपका आविष्कार किसी ने किया, रिवॉल्वर का आविष्कार किया था। किसका आविष्कार किया था? रिवॉल्वर का। और यहाँ पे जैसे फ्रिज भी लिखा है तो फ्रिज का आविष्कार कोई मुझे बताएगा क्या? ये ओलिवर इवांस ने किया था, ओलिवर इवांस ने आपका रेफ्रिजरेटर या फ्रिज का आविष्कार किया था। और जो सेफ्टी रेजर होता है ये तो सभी लोग जानते हैं, जिलेट ने इसका आविष्कार किया था। आजकल काफ़ी हम लोग इसी का इस्तेमाल करते हैं। और जो पेंसिलिन का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेंसिलिन का आविष्कार किया था, ठीक है। तो ये इन्वेंशन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिलहाल ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस है, bull's eye is associated with which sport, यानी जो बुल्स आई है किस खेल से संबंधित है बुल्स आई। तो ये एक टर्म है जो कि आपका शूटिंग में इस्तेमाल किया जाता है कि बिल्कुल आपको आंख पर ध्यान केंद्रित करना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारत का कौन सा क्षेत्र पटोला प्रिंट दुपट्टों के लिए प्रसिद्ध है? तो ये गुजरात के फेमस दुपट्टे हैं पटोला प्रिंट जिनको कहा जाता है, तू लगदी पटोला गाना भी आया था ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस है, कौन अर्जुन पुरस्कार दो हज़ार सत्रह का प्राप्त करता नहीं है? ये उस समय का करंट का क्वेश्चन है, तो फिलहाल इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। अनूप कुमार थे और ये चेतेश्वर पुजारा, मरियप्पन जसवीर, इन तीनों को मिला हुआ था, ठीक। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गोदान नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सभी लोग जानते हैं, मुंशी प्रेमचंद का एक फेमस उपन्यास है गोदान। ऑप्शन नंबर हमारा वन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, इनमें से किसी मंगोलिया में आयोजित एशिया यूरोप शिखर सम्मेलन, ठीक है, कि ग्यारहवें संस्करण के परिणाम दस्तावेज के रूप में अपनाया गया था। करंट का क्वेश्चन है उस समय, तो ये था आपका उलान बटार डिक्लेरेशन फॉर्म था। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर और लास्ट है हमारा ट्वेंटी फाइव, भारत बांग्लादेश सीमा पर पहला एकीकृत चेक पोस्ट कौन सा बनाया गया है? कोई मुझे बताएगा? ये आपका अगरतला इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट था, ये बिल्कुल आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये एकीकृत चेक पोस्ट है आपका किसका? भारत और बांग्लादेश की सीमा पर। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज हमने ये 25 क्वेश्चन दिए, इन 25 क्वेश्चन से आपको डेफिनेटली कुछ क्वेश्चन अच्छे मिले यहाँ पे और जो आपकी हेल्पफुल करेंगे आगामी आने वाले, क्योंकि जो पेपर बनेंगे ऐसा तो है नहीं बिल्कुल पेपर अलग से ही पूछ रहे हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होने वाले हैं, क्योंकि एक डेढ़ महीने पेपर चलेंगे तो नए नए क्वेश्चन आएंगे कहाँ से, और एमटीएस लेवल का पेपर है, टेंथ से ऊपर ज़्यादा डीप में जा नहीं सकते हैं। तो आप इस बात को मान के रखिए कि जो आप अगर प्रीवियस सीरीज सीरीज लगा रहे हैं तो डेफिनेटली ये आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली है। और साथ ही साथ में जो हम एनालिसिस देख रहे हैं उस एनालिसिस में जिन जिन टॉपिक से क्वेश्चन बन रहे हैं उन टॉपिक को भी हम जल्दी आपके सामने लेके आने वाले हैं कि जिससे आपको आगे जो शिफ्ट आएंगी और जो क्वेश्चन बने हैं अलग हट करके और उनसे आगे कौन से क्वेश्चन बनेंगे उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो बिल्कुल आप टेंशन ना लीजिए, अपनी मेहनत बरकरार रखिए, डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी, ठीक है वीडियो। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।